हमारा चौथा प्रकार है optative sentence. ठीक है, optative sentence को हम हिंदी में बोलते हैं इच्छा सूचक वाक्य। इच्छा सूचक वाक्य, इस टाइप के वाक्य में किसका भाव प्रकट होता है? इच्छा का, आशीर्वाद का। ठीक है, इस टाइप का जो सेंटेंस होता है, वाक्य होता है, इसमें जैसे कोई अपनी इच्छा प्रकट करना चाहे, इच्छा का भाव प्रकट होता है। कोई किसी को आशीर्वाद देता हो तो आशीर्वाद का भाव प्रकट होता है। और इस सेंटेंस के अंत में इस प्रकार का चिन्ह का यूज होता है। ठीक है, सेंटेंस जब कंप्लीट होगा तो ये टाइप का चिन्ह अपना उस सेंटेंस में लगा हुआ दिखेगा। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, भगवान आपका भला करे। ठीक है, ये क्या हो रहा है? कोई किसी को आशीर्वाद दे रहा है कि भगवान आपका भला करे। ठीक है, तो हम इसको इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? May God bless you. ठीक है, इसमें क्या, किसका भाव प्रकट हो रहा है? आशीर्वाद का भाव प्रकट हो रहा है। और इस सेंटेंस के लास्ट में इस तरह का चिन्ह लगाना जरूरी होता है, क्योंकि ये क्या होता है, इच्छा सूचक जो वाक्य है उसकी ये पहचान बताता है। ठीक है, चलो हमारा पांचवा प्रकार क्या है? इंपरेटिव सेंटेंस। ठीक है, इंपरेटिव सेंटेंस को हम हिंदी में बोलते हैं आज्ञा सूचक वाक्य। आज्ञा सूचक वाक्य, इसमें किस किस चीजों का समावेश होता है? जैसे हम किसी से विनती करते हो, विनती करना, ठीक है, किसी को आज्ञा देना, हम किसी से कोई विनती कर रहे हो, किसी को कोई आज्ञा दे रहे हो, ठीक है, किसी से किसी प्रकार की प्रार्थना कर रहे हो, ठीक है, तो ऐसे वाक्यों में इंपरेटिव सेंटेंस में किसी से विनती करने का भाव प्रकट होता है, किसी को आज्ञा देने का भाव प्रकट होता है, और हम किसी से कोई प्रार्थना कर रहे हो, इस टाइप का भाव प्रकट होता है। जैसे हमने लिखा, एग्जाम्पल लिया, रोड पर मत खेलो। ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, किसी को मतलब क्या कर रहे हैं, आज्ञा दे रहे हैं कि इसे रोड पर मत खेलो। ठीक है, तो हम इसको इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? Don't play on the road. ठीक है, इसमें किसका भाव प्रकट हो रहा है? आज्ञा देने का भाव प्रकट होता है। ठीक है, तो जैसे हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे ड्राइव your cycle, तुम अपनी साइकिल को चलाओ, तो अपनी साइकिल चलाओ, ठीक है, अपनी साइकिल चलाओ। इसका क्या होगा, ड्राइव your cycle, ठीक है। इसको हम क्या कह रहे हैं, किसी को मतलब विनती कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं कि तुम अपनी साइकिल क्या कर सकते हो, चला सकते हो, ठीक है। तो इसी प्रकार से इम्परेटिव सेंटेंस में क्या होता है, किसी से विनती करना, विनती, आज्ञा और प्रार्थना का भाव प्रकट होता है, ठीक है। उसी प्रकार का जैसे इम्परेटिव सेंटेंस, उसी प्रकार की ये हमारा छठा और लास्ट जो हमारा प्रकार है सेंटेंस का वो है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, ठीक है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को हिंदी में बोलते हैं विस्मयादिबोधक वाक्य। ये सेंटेंस कैसा होता है, इसमें क्या होता है, जो हमारे हृदय के भाव है ना, हृदय के भाव, इसमें हृदय का भाव प्रकट होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम घर से निकल रहे हैं, ठीक है, एक्सीडेंट हो गया किसी का, हमने अचानक में एक्सीडेंट देख लिया, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, अरे इसका एक्सीडेंट हो गया, ठीक है। हमें पहले से पता था कि एक्सीडेंट होने वाला रोड पे, नहीं पता था। तो ये जो हमारा सेंटेंस है, ये प्रकार है, ये यही बताता है कि जो अचानक हमारे हृदय से कोई भाव निकल जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस या विस्मयादिबोधक वाक्य कहते हैं। जैसे हम मैच खेलते, मैच आता है टीवी पे, एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हम हारते हारते कोई मैच जीत जाते हैं तो क्या बोलते हैं, अरे वाह हम मैच जीत गए। तो हम क्या लिखेंगे, वाह हम मैच जीत गए। हमें उम्मीद नहीं होती कि हम मैच जीतेंगे, उसके बावजूद अगर हम जीत जाते हैं तो उस समय हमें कितनी खुशी होती है। वो उस हृदय के भाव को प्रकट कौन करता है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस उस भाव को प्रकट करता है। जैसे हम मैच जीत गए तो हमारे मुंह से निकलेगा हुर्रा, ठीक है। उसके बाद ये आ जाएगा ये चिन्ह, ठीक है, we have won the match, ठीक है, we have won the match, हमने क्या किया, मैच को जीत लिया। जैसे हम कोई खेल खेल रहे हैं उसको हार जाएंगे तो अरे we have lost the match, we have lost the game, ठीक है। तो जैसे कोई खुशी खबर मिलती है तो हम झूम उठते हैं और दुख की खबर मिलती है तो हम सैड हो जाते हैं। तो इसी प्रकार के भाव को कौन प्रकट करता है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस इस प्रकार के भाव को प्रकट करता है। Thank you.